ये बात तो तय है कि कपिल शर्मा के शो में जब जब कृष्णा आता है वो मामा से अपने पंगे को लेकर जिक्र करता ही है और इस पर कुछ ना कुछ जोक मारा जाता है। अब तो ऐसा हो गया है कि शो के जो गेस्ट आते हैं वो भी इस पर कमेंट करते हैं और अब बॉलीवुड के सुपरस्टार ने गोविंदा और कृष्णा के झगड़े पर कमेंट किया है। आपको बता दें कि हाल ही में कपिल शर्मा के शो पर अक्षय कुमार पहुंचे अपनी फिल्म atrangire को प्रमोट करने। जब अक्षय कुमार आते हैं तो शो का फॉर्मेट बिल्कुल बदल जाता है। जहां कपिल शर्मा अक्सर सभी को रोस्ट करते नजर आते हैं, वहीं अक्षय पूरी team को रोस्ट करते हैं। ऐसे में जब कृष्णा स्टेज पर आता है तो अक्षय उसे बोलते हैं कि ये कभी नकली अमिताभ बनता है, कभी नकली जैकी श्रॉफ बनता है, सब नकली है, बस मामा से इसने जो पंगा लिया है वो असली रखा हुआ है। कुछ इस तरीके से अक्षय कुमार गोविंदा और कृष्णा के पंगे पर बोलते हैं। वैसे आपको बता दें कि जहां कृष्णा और कपिल की पूरी team गोविंदा के नाम को इस तरह के जोक्स में इस्तेमाल करती है, वहीं गोविंदा की wife और गोविंदा खुद इस तरह के जोक्स को पसंद नहीं करते हैं। इनफैक्ट सुनीता आहूजा ने तो एक टाइम पर मीडिया में ये भी कह दिया था कि अगर तुम इतने ही अच्छे कॉमेडियन हो तो फिर मामा का नाम लिए बिना क्या तुमसे मजाक नहीं होती है? गोविंदा का नाम लिए बिना तुम कॉमेडी करो ना, क्यों हर बार तुम्हें गोविंदा का नाम लेना पड़ता है? मामा भांजे के बीच रिश्ते तब बिगड़े जब कृष्णा की wife ने गोविंदा को लेकर एक ट्वीट किया था जिसमें कहा था, पैसे लेकर नाचने वाले लोग। ये तंज उस बात पर था कि गोविंदा ने कृष्णा के एक शो में जाने के लिए पैसा मांगा था।